हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे स्टडी व्यू Education चैनल में। आज की जो डिक्टेशन है 70 वर्ड पर मिनट की स्पीड पे लिखेंगे। और स्टूडेंट्स, जैसे ही आप ये डिक्टेशन लिख लेते हो तो प्लीज़ आप इसकी हिंदी करके ज़रूर देखिए। और जो अभी राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की जो वैकेंसी आई हुई है उसके अंदर भी इसी तरह का ही मैटर आएगा। और जो पैरे और विराम बोले जाएंगे, कोमा नहीं बोले जाएगी, वो कोमाएं हैं जो अपने को अपने हिसाब से लगानी है, ग्रामर के नॉलेज के हिसाब से लगानी है। और स्टूडेंट्स, अगर आप चार कोमा नहीं लगाते हो तो आपकी एक गलती काउंट होगी। तो डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। रेडी स्टार्ट। यूक्रेन में युद्ध आरंभ हुए दो साल बीत चुके हैं और हाल फिलहाल इसका कोई अंत नजर नहीं आ रहा है। विराम। ऐसे में नवंबर में होने वाले अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप की सशक्त दावेदारी यूरोपीय देशों का ध्यान केंद्रित कर रही है। विराम। ऐसा प्रतीत होता है कि वे वर्तमान राष्ट्रपति जो बाइडेन पर भारी पड़ रहे हैं। विराम। अनेक यूरोपीय देश व्हाइट हाउस में एक ऐसे राष्ट्रपति की वापसी की तैयारी कर रहे हैं जिसने अपने पिछले कार्यकाल में यूरोपीय हितों के खिलाफ काम किया था। पैरा। ट्रंप की छवि एक तानाशाह प्रेमी नेता की बन चुकी है जो अराजकता और अनिश्चितता को पसंद करता है। विराम। अपने पिछले कार्यकाल में ट्रंप ने अप्रत्याशित रूप से जलवायु परिवर्तन, व्यापार, सेना की तैनाती, सार्वजनिक स्वास्थ्य, परमाणु हथियार जैसे अहम मुद्दों पर अमेरिका की अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धताओं को जिस प्रकार तहस नहस किया वह बहुत चौंकाने वाला था। विराम। उन्होंने नियमित रूप से भड़काऊ भाषा का इस्तेमाल किया। विराम। ब्रिटेन और जर्मनी जैसे मित्र देशों के नेताओं को अपमानित किया।
और रूस के व्लादिमीर पुतिन और हंगरी के विक्टर ओरबन जैसे अधिनायकवादी नेताओं की प्रशंसा की। विराम। उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग के साथ सारहीन शिखर वार्ताएँ आयोजित की। विराम। नाटो गठबंधन से हटने की धमकी दे डाली। पैरा। यूरोप में सबको पहला डर इस बात से है कि अगर ट्रंप जीत जाते हैं तो यूक्रेन का क्या होगा। विराम। ट्रंप की हालिया बयानबाजी से साफ है कि उनकी कथित शांति योजना में यूक्रेन के लिए हारे हुए इलाके वापस पाना असंभव होगा। विराम। ट्रंप ने पिछले दिनों अपनी एक रैली में ऐसा बयान दिया जिसका तात्पर्य यह था कि रूस यूरोप के उन देशों पर हमले के लिए स्वतंत्र है जो नाटो को समुचित फंडिंग नहीं देते। विराम। इस बयान की व्हाइट हाउस और नाटो महासचिव ने कड़ी निंदा भी की। विराम। हालाँकि यूरोपीय लोग अब इस तथ्य के प्रति जागरूक हो रहे हैं कि यूक्रेन अपनी स्वतंत्रता और सम्मान की रक्षा केवल यूरोपीय संघ और नाटो में दोहरे प्रवेश के माध्यम से ही कर सकता है। विराम। ट्रंप की वापसी की आशंकाओं के बीच फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों ने तो पश्चिमी देशों को यूक्रेन में सेना भेजने के लिए तैयार रहने के लिए कह दिया है। विराम। पैरा। जाने अनजाने ट्रंप ने रक्षा खर्च के पेचीदा मसले पर चल रही यूरोपीय बहस को तूल दे दिया है। विराम। जुलाई में वाशिंगटन में नाटो शिखर सम्मेलन से पहले नाटो के अधिकांश यूरोपीय संघ सदस्य अपने सकल घरेलू उत्पाद का न्यूनतम दो प्रतिशत रक्षा पर खर्च करने की राह पर चल पड़े हैं। विराम। हालांकि इस बदलाव का अधिकांश श्रेय तो पुतिन की आक्रामक नीतियों का ही परिणाम है, लेकिन ट्रंप की बड़बोली भाषा ने भी यूरोपीय देशों को चिंताग्रस्त किया है। विराम। यूक्रेन के पास गोला बारूद और हथियारों की लगातार कमी हो रही है और ट्रंप समर्थक रिपब्लिकन पार्टी अभी से ही अमेरिकी कांग्रेस की फंडिंग में रोड़ा अटका रहे हैं। विराम। इसलिए जोर इस बात पर है कि जल्द से जल्द यूरोपीय संघ और नाटो के बीच मनोवैज्ञानिक खाई को पाटा जाए। विराम। वैसे स्वीडन के नाटो में शामिल होने का सकारात्मक परिणाम होगा। पैरा। हालांकि ट्रंप का सबसे बड़ा योगदान इस बात को लेकर माना जाएगा कि उन्होंने यूरोप की राजनीतिक एकता का मार्ग प्रशस्त किया है। विराम। कई देशों में ट्रंप की धमकियां उन उम्मीदवारों की मदद कर सकती है जो यूरोपीय एकता एवं संप्रभुता के पक्षधर रहे हैं। विराम। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि वहां ट्रंप के समर्थकों की कमी है। विराम। लोकलुभावन राजनीति में ट्रंप की बराबरी करने वाले पूर्व ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने हाल ही में कहा है कि दुनिया को आज ट्रंप की जरूरत है। विराम। यूरोप में दक्षिणपंथी पार्टियां पुनः अपनी पैठ बनाने में लगी हैं। विराम। कई यूरोपीय विशेषज्ञ यह मानते हैं कि अमेरिका के तमाम वैदेशिक संबंध सिर्फ राष्ट्रपति पर निर्भर नहीं है। विराम। अमेरिका व्यवस्था में राष्ट्रपति की शक्तियों पर कई प्रकार के अंकुश भी है। स्टॉप। स्टूडेंट्स, इस डिक्टेशन की जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो प्लीज़ आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। Thank you.